हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। अगर आप भी ब्लॉगर के लिए वेबसाइट बना रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं कि आप sitemap कैसे जनरेट करेंगे ब्लॉगिंग के लिए। क्योंकि अगर आप sitemap सबमिट नहीं करते हैं अपने ब्लॉगर या फिर वर्डप्रेस वेबसाइट पे, तो आपका जो है वेबसाइट रैंक नहीं करेगा। जी हाँ, sitemap जनरेट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। हमें बताना होता है सर्च इंजन को, गूगल को या फिर विंग्स है, याहू है, कि हमारा एक वेबसाइट है जो कि हमने ऑलरेडी वेब पे सबमिट कर रखा है, उसे हमें रैंक करवाना है। और उसमें क्या होगा, sitemap में आपके जितने भी आर्टिकल्स हैं, जो भी आप पोस्ट लिख रहे हैं ब्लॉगर के लिए, उन सभी का जो है ऑटोमेटिक इंडेक्स हो जाएगा गूगल या फिर आपके सर्च इंजन याहू हो गया, विंग्स हो गया। तो उसके लिए सेटअप कैसे करना है वो बहुत ही इजी प्रोसेस है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। सबसे पहले आपको चलना है क्रोम ब्राउजर जो भी आप यूज़ करते हैं, और उसमें आपको सिंपली टाइप करना है, यहाँ पे वो लिखना blogger sitemap generator, ठीक है। जनरेटर जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने कई सारे रिजल्ट आ जाएगा। तो आपको जो है ब्लॉगर के लिए आप यूज़ कर रहे हैं तो ब्लॉगर ही सर्च करें। तो आपके सामने देख रहे हैं बहुत सारे रिजल्ट आ गए हैं, बहुत सारे। तो आपको क्या करना है, सिंपली देखिए इतने सारे आ गए हैं, तो आपको किसी एक को सिलेक्ट करना है और वो है फर्स्ट वाला, ठीक है। तो हम इसको कर लेते हैं एक नए टैब में ओपन, और उसके बाद हम चलेंगे इसमें देख, तो ये इस तरीके का आपके सामने जो है एक इंटरफेस दिखेगा। तो आपको करना है सिंपली इस पर क्लिक और नीचे की तरफ आना है, और जब नीचे की तरफ आप आएंगे तो वहाँ पे जो है आपको दिख जाएगा कि आपको जो है sitemap generator का ऑप्शन। तो ये नीचे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है sitemap XML जो है आप जनरेट करेंगे ब्लॉगर के लिए। तो आपको जो है इसे सबमिट करने के लिए क्या करना है, सिंपली अपने वेबसाइट का जो है यूआरएल को कॉपी करना है। अगर आप एक कस्टम डोमेन यूज़ कर रहे हैं तो, तो मैं यहाँ से W W U P S C free notes dot in को कॉपी करूँगा। ये एक कस्टम डोमेन है जिसे कि मैंने यूज़ किया हुआ है। तो अब मैं करूँगा व्यू द वेबसाइट, और व्यू वेबसाइट करेंगे तो मेरा वेबसाइट यहाँ पे खुल जाएगा U P S C free notes dot in. और मैं इसको यहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हैं और जो है अपने ब्लॉगर से भी कॉपी कर सकते हैं। यहाँ मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे मैं यूआरएल को पेस्ट कर दूंगा, और पहले वाले अगर आप लाइन को चाहें तो हटा सकते हैं। उसके बाद करना है simply generate the sitemap. Click करते ही आपके सामने पूरा रिजल्ट आ जाएगा। और ऊपर जो देखिए यहाँ पे दे रखा है, टाइमिंग दे रखा है कि आपने sitemap कब जनरेट किया है और किस वेबसाइट से किया है। तो इसको आपको कॉपी बिल्कुल नहीं करना। उसके बाद ये जो यूजर एजेंट है यहाँ से लेकर के आपको सारे कॉपी करना है, ठीक है। कॉपी यहाँ से ईजिली कर लीजिए और उसके बाद जो है आपको जाना है अपने ब्लॉगर में, और आपको तो पता ही होगा इसे कहाँ पेस्ट करना है, क्योंकि अगर आप इसको सर्च कर रहे हैं इस वीडियोस को तो आपको पता होता है। सेटिंग में जाना और सेटिंग में जाने के बाद आपको स्क्रॉल करके बिल्कुल नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल द इंडेक्सिंग, ठीक है, यहाँ पे आपको जाना है कस्टम रोबोट डॉट टी एक्स टी में और उसके बाद यहाँ पे इसको कर देना पेस्ट। तो ये देखिए यहाँ पे आप 10,240 जो है कीवर्ड का यूज़ कर सकते हैं वर्डिंग का। तो यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ कि 500 तक ये ऑटोमेटिक इंडेक्स होगा ब्लॉगर के ऊपर search console के साथ, ठीक है। जब हम इसमें sitemap जनरेट करते हैं तो उसके बाद आपको सिंपली कर देना है इसे सेव, और सेव करने के बाद जो है आपका जो है sitemap जनरेट हो चुका है। और अगर आप चाहें तो एक ब्लॉग स्पॉट या फिर और भी किसी भी वेबसाइट के थ्रू आप जो है अपने sitemap को जनरेट कर सकते हैं। So thank you very much watching this video.